हे गाइस, कैसे हो सारे? यकीन करता हूँ कि अच्छे होंगे। सो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ इस टाइप का फ़ोटो Editing सिखाऊंगा, बिल्कुल इजी स्टेप्स में। एंड गाइस, उससे पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके एंड गाइस बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिएगा। सो गाइस, सबसे पहले आपको जिस भी पिक्चर को Edit करनी है जस्ट उसे आपको यहाँ से Lightroom एप्लीकेशन में शेयर कर लेनी है। सो गाइस, मैं यहाँ से ऑलरेडी अपने पिक्चर को Lightroom एप्लीकेशन में ओपन करके रखा है। सो गाइस, जस्ट मैं यहाँ से अपने पिक्चर को ओपन कर लेता हूँ। एंड गाइज, ओपन करने के बाद अभी देख सकते हैं हमारा पिक्चर यहाँ से कितना डल है। सो गाइज, सबसे पहले इसका लाइट एडजस्टमेंट करनी होगी। सो आपको यहाँ से लाइट वाले आपको बटन पे क्लिक करनी है। एंड गाइज, आप सब यहाँ से अपने पिक्चर के हिसाब से लाइट को एडजस्टमेंट कीजिएगा। फिलहाल मैं यहाँ से अपने पिक्चर को जो है लाइट एडजस्टमेंट कर लेता हूँ। सो सबसे पहले गाइज मैं यहाँ से कॉन्ट्रास्ट को टेन परसेंट ऐड कर लेता हूँ। एंड गाइज, जो हाईलाइट है जस्ट मैं इसे ट्वेंटी परसेंट डिक्रीज कर लेता हूँ। एंड आपके पिक्चर में जितना भी शैडो है आप यहाँ से अपने हिसाब से शैडो को इंक्रीज़ कर लीजिएगा। फिलहाल मैं इसे ट्वेंटी फाइव के आसपास शैडो को इंक्रीज़ कर लूँगा। एंड उसके बाद गाइस जो यहाँ से ब्लैक है जस्ट मैं इसे टेन परसेंट डिक्रीज़ कर लेता हूँ। एंड जस्ट गाइज मैं यहाँ से कलर वाले ऑप्शन पे आ जाता हूँ। एंड गाइज, आपको कलर वाले ऑप्शन पे आने के बाद आपको वाइब्रेंस को लगभग आपको यहाँ से थर्टी परसेंट इंक्रीज़ करनी है। एंड जस्ट गाइज आपको मिक्स टूल में चले जाना है। एंड सबसे पहले गाइज आपको फेस का कलर जो सेकंड है ऑरेंज कलर, जस्ट इसका सैचुरेशन आपको लगभग पिक्चर के हिसाब से आपको जितना भी फेस वाइट चाहिए उसके हिसाब से आप लोग यहाँ से सैचुरेशन को डिक्रीज़ कर लीजिएगा। फिलहाल मैं यहाँ से इसका सैचुरेशन टेन परसेंट डिक्रीज़ कर लेता हूँ। एंड जितना भी आपको फेस वाइट चाहिए उसके हिसाब से आप सब यहाँ से लुमिनेंस को इंक्रीज़ कर सकते हैं। फिलहाल मैं लुमिनेंस को यहाँ से लगभग ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज़ कर लेता हूँ। एंड जस्ट गाइज आपको यहाँ से जो भी आपका यहाँ से बैकग्राउंड का कलर है जस्ट आप लोग उसका यहाँ से सैचुरेशन डाउन कर लीजिएगा। फिलहाल मैं यहाँ से येलो एंड ग्रीन का सैचुरेशन डाउन कर लेता हूँ। एंड गाइज कुछ इतना करने के बाद और भी जो आपको आपका कपड़ों का कलर है आप सब उसका सैचुरेशन वगैरह इंक्रीज़ कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसको जस्ट यहाँ से टेन परसेंट ऐड कर लेता हूँ। एंड जस्ट गाइज जस्ट आपको ऊपर से डन करनी है। एंड डन करने के बाद गाइज आपको यहाँ से इफेक्ट वाले ऑप्शन में जाना पड़ेगा। एंड जस्ट आपको टेक्सचर को टेन परसेंट ऐड करनी है। एंड आपको यहाँ से क्लैरिटी को भी आपको टेन परसेंट ऐड करनी है। एंड जस्ट गाइज आपको डिटेल्स वाले ऑप्शन में चले जाना है। एंड शार्पिंग को आपको ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज़ करनी है एंड डिटेल्स को पूरा। एंड नॉइज डिटेक्शन को ट्वेंटी परसेंट एंड डिटेल्स को पूरा। एंड कलर नॉइज डिटेक्शन को thirty percent and details and smoothness को आपको पूरा इंक्रीज़ कर लेनी है। एंड गाइज अभी देख सकते हैं बिफोर एंड आफ्टर हमारा पिक्चर कुछ इस टाइप का Edit हो चुका है। एंड जस्ट गाइज आपको यहाँ से शेयर वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड ये वाले जो है पिक्चर को जस्ट आपको स्नैपसीड एप्लीकेशन में शेयर कर लेनी है। एंड गाइज अभी तक आपने हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किए हैं तो फॉलो कर लीजिएगा, आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो जस्ट मैं इसे स्नैपसीड एप्लीकेशन में शेयर कर लेता हूँ। अगर आपके पास स्नैपसीड एप्लीकेशन नहीं है तो जस्ट आप इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। एंड जस्ट गाइज आपको यहाँ से पेन टूल पे आपको क्लिक करनी है।
एंड जैसे ही गाइज आप सब पेन टूल पे क्लिक करते हैं, सबसे पहले आपको यहाँ से ट्यून इमेज पे आपको क्लिक करनी है। एंड गाइज आपको यहाँ से जैसे ही आप सब ऊपर नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो आपको यहाँ से बहुत सारा आपको ऑप्शन दिखेगा। जस्ट गाइज आपको यहाँ से कॉन्ट्रास्ट को आपको टेन परसेंट ऐड करनी है। एंड उसके बाद गाइज सैचुरेशन है, जस्ट इसे भी आपको फाइव परसेंट ऐड कर लेनी है। एंड एम्बिनेंस है, जस्ट इसे भी आपको लगभग टेन परसेंट ऐड करनी होगी। एंड जस्ट गाइज आपको यहाँ से शैडो है, जस्ट इसे भी मैं यहाँ से टेन परसेंट ऐड कर लेता हूँ। एंड नीचे से गाइज मैं यहाँ से डन कर लूँगा। एंड अभी हमारा पिक्चर कुछ इस टाइप का Edit हो चुका है। एंड जस्ट गाइज फिर से आपको पेन टूल पे क्लिक करनी है। एंड इस बार गाइज आपको जस्ट वाइट बैलेंस पे आपको क्लिक करनी है। एंड ऊपर नीचे जैसे ही आप सब स्क्रॉल कीजिएगा तो आपको फर्स्ट में टेम्परेचर का आपको बटन दिखेगा, जस्ट इसको आपको माइनस हंड्रेड आपको कर लेनी है। एंड जस्ट गाइज आपको नीचे से डन करनी है। एंड उसके बाद गाइज अभी देख सकते हैं ये वाला हमारा जो है टेम्परेचर पूरे पिक्चर पे अप्लाई हुआ है। सो जस्ट गाइज इससे आपको फेस से आपको रिमूव करनी है। सो जस्ट आपको शेयर के पास में ये वाला बटन दिखेगा, जस्ट आपको इस पर क्लिक करनी है। एंड उसके बाद गाइज आपको व्यू एडिट्स पे आपको क्लिक करनी है। एंड जस्ट आपको यहाँ से व्हाइट बैलेंस पे क्लिक करके एंड जस्ट गाइज इरेजर वाले बटन पे आपको क्लिक करनी है। एंड अभी गाइज हमारा पिक्चर कुछ इस टाइप से आ चुका है। एंड जस्ट गाइज आपको यहाँ से इन्वर्ट का बटन दिखेगा, जस्ट आपको यहाँ से इन्वर्ट कर लेनी है। एंड और भी यहाँ से जो भी पार्ट है यहाँ से नीचे का, जस्ट यहाँ से ये वाले जो है कलर को आपको रिमूव करनी है। सो जस्ट गाइज आपको यहाँ से रिमूव करनी है। एंड आप सब यहाँ से ये वाले जो है दोनों तीर को आप यहाँ से अप डाउन कीजिएगा। जैसे मैं यहाँ से इस ये वाले जो है सेकंड वाले तीर को जस्ट हंड्रेड कर लेता हूँ तो यहाँ से आपका फील होना चालू हो जाएगा। एंड फर्स्ट वाले तीर को आप सब जीरो कर लीजिएगा तो यहाँ से ये वाला इरेज होना चालू हो जाएगा। सो आप सब यहाँ से ध्यान से दोनों को दोनों सेटिंग को समझ लीजिएगा। एंड जस्ट गाइज इसे आपको पूरे फेस से एंड बैकग्राउंड से रिमूव करनी है। एंड जस्ट गाइज इसे आपको स्काई पे रहने देनी है। सो आपको यह ये वाला जो है कलर जिधर भी आपको चाहिए आप सब अपने हिसाब से रख सकते हैं। फिलहाल मैं इसे बैकग्राउंड से एंड जस्ट गाइज मैं यहाँ से मॉडल से इसे रिमूव कर लेता हूँ। सो जस्ट गाइज मैं यहाँ से बैकग्राउंड से इसे इरेज कर रहा हूँ। आपको भी गाइज अपने हिसाब से आप सब यहाँ से इरेज कर लीजिएगा। एंड जस्ट गाइज आपको यहाँ से बहुत ही अच्छी तरीके से जूम करके एंड मॉडल से ये वाले जो है इफेक्ट को आपको इरेज कर लेनी है। सो गाइज मैं यहाँ से इरेज कर लेता हूँ। एंड गाइज आपको मेरे चैनल पे और भी Editing से रिलेटेड वीडियोस मिल जाएगी, आप उसे भी एक बार ज़रूर से चेकआउट कर लीजिएगा। सो गाइज चलिए मैं यहाँ से जल्दी से जो है यहाँ से सभी कलर को रिमूव कर लेता हूँ। एंड जब तक मैं यहाँ से वीडियो को थोड़ा फास्ट कर लेता हूँ।
एंड गाइज अभी देख सकते हैं मैंने यहाँ से बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ से पूरे बॉडी से जो है कलर को रिमूव कर लिया है। एंड आपको भी गाइज ध्यान से ये वाले कलर को जस्ट बॉडी से आपको रिमूव कर लेनी है। एंड जैसे ही गाइज आप सब यहाँ से कलर को रिमूव कर लेते हैं, जस्ट आपको नीचे से आपको डन करनी है। एंड उसके बाद गाइज जस्ट आपको ऊपर में बैक का बटन दिखेगा, जस्ट आपको बैक वाले बटन पे आपको क्लिक करनी है। एंड अभी गाइज हमारा पिक्चर यहाँ से कुछ इस टाइप का जो है Edit हो चुका है। एंड जस्ट गाइज फिर से आपको पेन टूल पे जाना होगा। एंड जस्ट गाइज आपको इस बार आपको जस्ट सिलेक्शन टूल पे आपको क्लिक करनी है। एंड जो भी गाइज आपका यहाँ से फेस का डार्क एरिया है जस्ट आपको उसे सेलेक्ट करनी है। एंड गाइज दोनों उंगली से आपको कुछ इस टाइप से पिंच करके एंड आपको यहाँ से इसका जो है ब्राइटनेस को आपको इंक्रीज़ कर लेनी है। सो, आपको यहाँ से जितना भी आपको फेस यहाँ से वाइट चाहिए आप सब यहाँ से ब्राइटनेस को इंक्रीज़ कर सकते हैं। जितना भी आपका फेस डार्क है उसके हिसाब से आप सब ब्राइटनेस को इंक्रीज़ कर लीजिएगा। फिलहाल गाइज हमारा पिक्चर यहाँ से कुछ इस टाइप का Edit हो चुका है। एंड जस्ट गाइज आपको फिर से पेन टूल पे क्लिक करनी है एंड आपको ट्यून इमेज पे आपको क्लिक करनी है। एंड जस्ट गाइज इसका सैचुरेशन आपको लगभग यहाँ से थर्टी परसेंट इंक्रीज़ करनी है। एंड जस्ट गाइज आपको नीचे से डन करनी है। एंड फिर से आपको गाइज यहाँ से शेयर के पास वाले बटन पे आपको क्लिक करनी है एंड आपको व्यू एडिट्स पे आपको क्लिक करनी है। एंड जस्ट गाइज आपको ट्यून इमेज पे क्लिक करके एंड जस्ट आपको यहाँ से पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक करनी है। एंड गाइज जस्ट आपको फिर से यहाँ से इन्वर्ट वाले आपको बटन पे क्लिक करनी है। एंड जो भी गाइज आपका यहाँ से फेस पे जो है यहाँ से आ रहा, जस्ट आपको यहाँ से ये वाले एरो को, फर्स्ट वाले एरो को आपको जीरो करके एंड जस्ट गाइज इसे आपको फेस पे अप्लाई करनी है। एंड जो भी गाइज आप सब यहाँ से सैचुरेशन को इंक्रीज़ किए थे वो केवल यहाँ से उसे आपको जस्ट फेस से रिमूव कर लेनी है। सो जितना भी आपका यहाँ से स्किन का पार्ट है जस्ट उससे आपको ये वाले जो है सैचुरेशन को आपको यहाँ से इरेज कर लेनी है। फिलहाल मैं यहाँ से कर रहा हूँ, आपको भी गाइज कुछ इस टाइप से इरेज कर लेनी है। एंड जस्ट गाइज आपको नीचे से डन करनी है एंड जस्ट ऊपर से आपको बैक कर लेनी है। एंड गाइज अभी हमारा यहाँ से पिक्चर पूरी तरीके से Edit हो चुका है। एंड उसके बाद गाइज आप यहाँ से फेस को जो है स्मूथ कर सकते हैं। इस पर मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना के रखा है, वो वाले वीडियो को आप जरूर से देख लीजिएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड गाइज आज के इस वीडियो में बस इतना ही। सो यकीन करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो आप वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके एंड बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिएगा। एंड गाइज मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।